Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, बेस्ट क्वेश्चनों का सीरीज मैं लेके आ गई हूँ। यह आपके मध्य प्रदेश वर्ग two, Uttar Pradesh U P T G T P G T and U P L T grade and Rajasthan P T I and B P S C T R E four सभी के लिए ये सीरीज है जो मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। आप सभी ज़रूर डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कीजिए। दोस्तों, लगातार करने से कोई भी काम सिद्ध हो जाता है, इसलिए डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी जो टाइम मैनेजमेंट क्षमता होगी वो बहुत अच्छा होगा, जिससे आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे। तो दोस्तों, थ्योरी सेशन आपको पढ़ना है तो मैंने सभी थ्योरी सेशन कंप्लीट कराया हुआ है, अलग अलग प्लेलिस्ट सबका बना हुआ है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि ओलंपिक ध्वज में पांच छल्लों का संबंध है। The five rings in the Olympic flag are related to. तो किससे संबंध है दोस्तों? ओलंपिक जो ध्वज है उसको बनाया था उन्नीस सौ तेरह में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने, और उसको सबसे पहले फहराया गया था उन्नीस सौ बीस एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। और पांच छल्ले जो है इसके बीच में पांच छल्ले लगे हुए हैं, ठीक है, अंग्रेजी के अक्षर डब्लू के आकार का, ठीक है, अंग्रेजी के अक्षर डब्लू के आकार का पांच छल्ले लगे हुए हैं। तो ये अंग्रेजी के अक्षर डब्लू के आकार का पांच छल्ले लगे हुए हैं, जो नीला, पीला, काला, हरा, लाल, ये पांच रंगों के बाएं से दाएं लगे हुए हैं, जिसमें से नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक, लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है। ये पांचों छल्ले पांच महाद्वीपों के प्रतीक हैं और दुनिया की एकता को प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पांच महाद्वीपों यानी कि five continents. Question number two है, Lakshmibai college of physical education कहाँ स्थित है? Where is Lakshmibai college of physical education located? तो आप सबको पता है यह ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित है, जो उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित हुआ है। यह हमारे भारत देश का प्रथम राष्ट्रीय प्रशिक्षित विद्यालय है शारीरिक शिक्षा का, Lakshmibai college of physical education. अगर राष्ट्रीय शब्द नहीं बोलेगा, सिर्फ सीधे बोलेगा कि शारीरिक शिक्षा का प्रथम महाविद्यालय कौन है, तो Y M C A college of physical education, Chennai, Madras, उन्नीस सौ बीस। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सूची वन को टू के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ईरानी ट्रॉफी किससे रिलेटेड है दोस्तों? क्रिकेट से। ईरानी ट्रॉफी किससे संबंधित है? क्रिकेट से। तो ए का क्या हो जाएगा?
ए का हो जाएगा थ्री, ठीक है, यहाँ पे ए बी सी डी, ठीक है, एंड ए का थ्री हो जाएगा। ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता, चार ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता होती है टेनिस में, तो बी का फोर हो जाएगा। एंड बीसी राय ट्रॉफी आपका फुटबॉल से है, अब बीसी गुप्ता बोलेगा तो बास्केटबॉल हो जाएगा, तो सी का टू हो जाएगा। योनेक्स कप किससे संबंधित है? तो बैडमिंटन से, डी का वन हो जाएगा। तो थ्री फोर टू वन किस में दिख रहा है? थ्री फोर टू वन ये आपका ऑप्शन नंबर सी में आपका दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्पाइन में कितनी प्रकार की गतिविधि मूवमेंट संभव है? How many types of movements are possible in the spine? तो दोस्तों इसमें चार प्रकार के, जो हमारे रीढ़ की हड्डी है, स्पाइन है, इसमें चार प्रकार की गतिविधि यानी मूवमेंट्स जो है वो संभव है। कौन कौन से? एक है फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, दो हो गया यानी कि मोड़ना और फैलाना। दूसरा तीसरा हो गया पार्श्विक झुकाव यानी कि लेटरल फ्लेक्शन, और चौथा हो गया अच्छी घुमाव यानी एक्सियल रोटेशन, यानी flexion, extension, lateral flexion and axial rotation, ये चार गतिविधि मूवमेंट्स इसमें होते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, फुटबॉल के खेल में गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? What is the height of the goal post in football? तो फुटबॉल में गोल पोस्ट की ऊंचाई आठ फीट यानी कि two point four four metre होती है। ठीक है, फीट में पूछेगा तो आठ फीट और मीटर में पूछेगा टू पॉइंट फोर फोर। एक फीट में तीस सेंटीमीटर होती है। ठीक है, तो आठ तरीक चौबीस ऐसे ही हो जाएगा two point four four metre. और चौड़ाई जो होती है गोल पोस्ट की आठ गज होती है यानी चौबीस फीट यानी seven point three four three two metre. और इसके गोल पोस्ट का व्यास होता है पाँच इंच यानी कि बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, साढ़े बारह सेंटीमीटर। और गोल पोस्ट का रंग जो है वो सफ़ेद कलर का होता है। और इसके लाइन की मोटाई जो होती है आपके पाँच इंच यानी साढ़े बारह सेंटीमीटर सबसे चौड़ा लाइन होता है फुटबॉल का। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बोलने में श्वसन क्रिया का कौन सा भाग जिम्मेदार है? Which part of the respiratory process in responsible for speaking? आप सबको पता है वो है लैरिंग्स, जिसे हम कंठ कहते हैं। ठीक है, स्वर यंत्र भी कहते हैं हिंदी में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शारीरिक शिक्षा के निम्नलिखित पाठ्यक्रमों को उनके आरंभ होने के क्रम काल में क्रमानुसार व्यवस्थित करें। तो arrange the following courses of physical education in chronological order in in which they were started. जब इसे स्टार्ट हुए हैं उसके हिसाब से इसको अरेंज करना है। तो सबसे पहले स्टार्ट हुआ आपका सबसे पहले कौन स्टार्ट हुआ? D P Ed. सबसे पहले स्टार्ट कौन हुआ? D P Ed, तो क्या हो जाएगा? थ्री। उसके बाद स्टार्ट हुआ बी पी ई, तो वन, फिर बी पी एड टू, फिर लास्ट में स्टार्ट हुआ आपका बी पी ई एस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे थ्री वन टू फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है कि भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? When was the Sports Authority of India established? तो आप सबको पता है पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को इसकी स्थापना हुआ था, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, शारीरिक शिक्षा का ध्येय क्या है? तो शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक सभी प्रकार के व्यक्ति का विकास करना इसका ध्येय है। तो मनुष्य के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना, to develop a person personality in all aspects. ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, ओलंपिक खेलों में ओलंपिक शुभंकर की प्रथा कब शुरू हुई? The practice of Olympic mascot at the Olympic Games began in. तो दोस्तों ओलंपिक शुभंकर की शुरुआत हुआ उन्नीस सौ अड़सठ के मैक्सिको सिटी ओलंपिक में। कब हुआ? उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी ओलंपिक में, मैक्सिको सिटी ओलंपिक में उन्नीस सौ अड़सठ। लेकिन अधिक मैक्सिको सिटी ओलंपिक उन्नीस सौ अड़सठ में शुभंकर की शुरुआत हुआ, इसका शुभंकर था पालोमा कबूतर। एंड आधिकारिक रूप से शुरुआत हुआ उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में, जिसका शुभंकर था वाल्दी एक शिकारी कुत्ता। दोस्तों आपको याद रखना है जो दो हज़ार चौबीस का जो पेरिस ओलंपिक है उसका जो शुभंकर था ओलंपिक फ्रीज, एक फ्रीजियन कैप जो पारंपरिक छोटी फ्रीजियन टोपियों पर आधारित है, जिनके आकार के शुभंकर बनाए गए हैं। नाम और डिजाइन को स्वतंत्रता के प्रतीक के रूप में और फ्रांसीसी गणराज्य के प्रतीकात्मक आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है। दो हज़ार चौबीस पेरिस ओलंपिक, ओलंपिक फ्रीज जो है आपका शुभंकर है। जबकि दो हज़ार बीस टोक्यो ओलंपिक का मिराई तोवा था एंड दो हज़ार सोलह रियो ओलंपिक का विनीसियस था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, लंबी दूरी की दौड़ में धावकों द्वारा पूरे किए गए चक्रों का रिकॉर्ड कौन रखता है? Who keep the record of laps completed by runners in long distance run? तो दोस्तों उसको लैप स्कोरर रखता है। कौन रखता है? लंबी दूरी की दौड़ में धावकों द्वारा पूरे किए गए चक्रों का जो रिकॉर्ड होता है लैप स्कोरर रखता है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने हेतु सबसे आवश्यक कार्य क्या है? What is the most important thing to popularize physical education? तो सबसे मोस्ट थिंग है यहाँ पे समाज की जागरूकता। अगर समाज जागरूक होगा तो अपने आप सब कुछ लोकप्रिय हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कबड्डी खेल में रेडर को कम से कम कितने विपक्षी खिलाड़ियों की उपस्थिति में बोनस अंक प्राप्त होता है? Kabaddi game the raider gets bonus point in the presence of at least how many opposition players? तो कितने विपक्षी टीम में खिलाड़ी रहेंगे कि रेडर को बोनस अंक प्राप्त होगा? तो दोस्तों विपक्षी में छह खिलाड़ी रहेंगे, सिक्स प्लेयर्स रहेंगे, तो उसे बोनस अंक प्राप्त होगा। जैसे कि कबड्डी खेल में रेडर को बोनस लाइन को पूरी तरह पार कर लेने पर एक अंक दिया जाता है। याद रखिएगा, बोनस का एक पॉइंट दिया जाता है। एक लोना होता है जो विपक्षी टीम को, सभी टीमों को जब आउट कर दिया जाता है तो उसमें दो अंक का लोना मिलता है। तो इसमें जो बोनस पॉइंट होता है एक अंक का मिलता है। यदि रेडर को पकड़ लिया जाता है तो उसे आउट करार दिया जाता है और विरोधी टीम को एक अंक मिल जाता है। रेडर को एक अंक पहले बोनस लाइन पार करने पर भी दिया जाता है। बोनस लाइन पार करना तभी लागू होगा जब मैदान में कम से कम छह खिलाड़ी हों। यदि विपक्षी कोर्ट में छह से कम खिलाड़ी हैं तो बोनस अंक नहीं मिलता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, खेल प्रबंधन है, स्पोर्ट्स मैनेजमेंट is. दोस्तों खेल प्रबंधन जो है कला और विज्ञान दोनों है, बोथ आर्ट एंड साइंस। कला और विज्ञान दोनों है तो कैसे है, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, चौदह नंबर क्वेश्चन, खेल प्रबंधन क्या है, तो कला और विज्ञान दोनों है। तो कला कला और विज्ञान दोनों है। शारीरिक शिक्षा कला है या विज्ञान, इसका निर्धारण करने से पूर्व उनके सिद्धांतों का परीक्षण करना आवश्यक है जिन पर शारीरिक शिक्षा खड़ी है। कुछ सुंदर ढंग से किए गए जाने वाले कार्यों को हम कला के रूप में वर्णित करते हैं। जो लोग सुंदर ढंग से काम करते हैं वे कलाकार कहलाते हैं। शारीरिक शिक्षा को एक विज्ञान कहा जा सकता है क्योंकि वह विभिन्न स्रोतों से अपने सिद्धांतों को रचना करता है टेक्निकल ढंग से, जैसे किनसियोलॉजी, बायोमैकेनिक्स आया है, एक वैज्ञानिक तरीके से आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, टू हेल विथ हॉकी इनमें से किसकी आत्मकथा है? तो दोस्तों टू हेल विथ हॉकी जो है असलम शेर खां की आत्मकथा है। किसकी? असलम शेर खां, जो एक भारतीय हॉकी खिलाड़ी थे।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, हेपेटाइटिस बी वायरस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? Hepatitis B virus affects which organ in the body of the body. तो दोस्तों हेपेटाइटिस मतलब जिसको हम हेपेटाइटिस को पीलिया कहते हैं, जॉन्डिस भी कहते हैं, यह हमारे यकृत यानी लीवर को प्रभावित करता है। होता क्या है कि जब आवश्यकता से अधिक जो है आर बी सी जो है आकर के मरने लगता है तो मरे हुए आर बी सी से बिलीरुबिन या बिलीरुबिन का निर्माण होता है। जब बहुत ज़्यादा मात्रा में बिलीरुबिन बिलीरुबिन का निर्माण होने लगता है तो जो लीवर की क्षमता होती है बिलीरुबिन को रक्त से अलग करने की, वो खत्म हो जाती है और इसके अभाव में जो बिलीरुबिन होता है रक्त में दौड़ने लगता है, जिससे हमारा पूरा शरीर पीला पड़ जाता है और ये इसी को हम पीलिया यानी हेपेटाइटिस कहते हैं, जो यकृत को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत आधारित है। The principle of effort and recovery is based. दोस्तों आपको पता है प्रयास और पुनः शक्ति प्राप्ति अंतराल प्रशिक्षण विधि यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग मेथड पर आधारित है। जैसा कि आप जानते हैं इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में क्या होता है कि जो है अंतराल प्रशिक्षण के समय खिलाड़ी को हर बार तेज गति से यानी हाई इंटेंसिटी से कार्य करने के बाद पुनः शक्ति प्राप्त करने का समय रिकवरी यानी अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है। यह व्यायाम खिलाड़ी की क्षमता के आधार पर किया जाता है। पुनः शक्ति प्राप्त करने का समय यानी रिकवरी रिकवरी पीरियड में कम करके कार्यभार को बढ़ाया जा सकता है। फिनलैंड के एथलेटिक्स कोच अबेबे बिकिला ने उन्नीस सौ बीस में अंतराल प्रशिक्षण की खोज किया। इस प्रकार के व्यायामों को टेरेस प्रशिक्षण के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसमें जो हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज किया जाता है, जैसे ही हमारा हार्ट रेट एक सौ अस्सी तक पहुंच जाता है तो हम क्रियाकलाप रोक देते हैं और इनकम्प्लीट रिकवरी यानी अधूरी आराम के आधार पर जैसे ही हमारा हार्ट रेट हृदय धड़कन एक सौ बीस से एक सौ चालीस तक पहुंचता है, हम क्रिया को पुनः आरंभ कर देते हैं। यह सहनशीलता को डेवलप करता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वृद्धावस्था में आंखों में सामान्य समस्या होती है। Which is the common eye problems in old age. तो क्या होता है दोस्तों? मोतियाबिंद, कैटरेक्ट हो जाता है। यह अधिक उम्र में आंखों की जो लेंस होता है वो खराब हो जाता है। हमारे आंखों का जो लेंस होता है उसमें सफ़ेद परत जम जाता है, उसे मोतियाबिंद कहते हैं। अगर काला परत जम जाता है तो उसे हम काला मोतियाबिंद कहते हैं। जो मोतियाबिंद में धुंधला दिखाई देता है, काला मोतियाबिंद में कुछ भी दिखाई नहीं देता। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इनमें से क्या अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में जाना जाता है? Which of the following is known as genetic एंडोमेंट। तो दोस्तों अनुवांशिक अक्षय निधि के रूप में तेजी, तीव्रता यानी कि स्पीड को जाना जाता है। जैसा कि जानते हैं कि अनुवांशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जो उत्पत्ति मूलक विज्ञान से जुड़ा हुआ है। कुछ विशेषताएं और विशेषताएं ऐसी हैं जो बच्चों को अपने माता पिता की जीन से मिलती हैं, जो विशेषताएं अगली पीढ़ियों को हस्तांतरित हो सकती हैं। उनमें हमारा ऊंचाई है, शरीर रचना है, गति है, फुर्ती है, बुद्धि है, स्वभाव है, दैहिक क्रियाशीलता आदि शामिल होते हैं। याद रखिएगा इन सभी चीज़ें जो है अनुवांशिक अक्षय निधि है। क्वेश्चन नंबर बीस है, शरीर को स्पर्श करने से अथवा आपसी व्यक्तिगत संबंधों के कारण एक जीव से दूसरे जीव में होने वाली बीमारी को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो एक दूसरे के संपर्क से आए तो उसको हम डायरेक्ट संपर्क से आता है उसको हम कॉन्टेजियस बोलते हैं। कॉन्टेजियस डिजीज डिजीज यानी छूत की बीमारी, ठीक है। और जो हवा पानी और चीज़ों से जैसे इन्फेक्टियस उसे बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वॉलीबॉल खेल का जन्मदाता देश कौन है? Which country is originator of volleyball? तो दोस्तों आप सबको पता है वॉलीबॉल जो खेल है वो अठारह सौ पंचानवे में विलियम जी मोर्गन ने अमेरिका द्वारा वाई एम सी ए के एथलेटिक्स निर्देशक थे, इन्होंने खोजा था। तो अठारह सौ पंचानवे में कहाँ से? अमेरिका इसका खोज करता है। प्रारंभ में इसको सर्वप्रथम इसे मेंटोनेंट के नाम से जाना गया, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कौन सी अध्यापन पद्धति शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? Which training method is considered the best in physical education? तो वो होता है डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड। डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड एक क्वेश्चन आया हुआ था, देख रहे हैं आपकी उत्तराखंड में, यानी कि प्रदर्शन पद्धति, यानी डिमॉन्स्ट्रेशन और इमिटेशन, यानी कि प्रदर्शन अनुकरण विधि उसमें आया था उत्तराखंड में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, बास्केटबॉल की गेंद का अधिकतम भार कितना होता है? दोस्तों बास्केटबॉल की खोज जो है अठारह सौ कब हुआ था? बास्केटबॉल की खोज अठारह सौ बानवे में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में जेम्स स्मिथ ने किया था और इसकी जो अधिकतम भार होता है साढ़े छः सौ ग्राम होता है। बास्केटबॉल की भार बॉल का अधिकतम भार कितना होता है? साढ़े छः सौ ग्राम। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, खो खो मैच की व्यवस्था के लिए अंपायर होने चाहिए। तो खो खो मैच की व्यवस्था के लिए कितने अंपायर होना चाहिए? तो दो अंपायर होना चाहिए। जैसा कि जानते हैं खो खो की शुरुआत जो है वह हमारे महाराष्ट्र से हुआ है। यह एक प्राचीन पौराणिक खेल है जो भगवान कृष्ण खेला करते थे और यह जो है भारत में प्रथम खो खो प्रतियोगिता उन्नीस सौ चौदह में दक्कन जिमखाना पुणे के तत्वावधान में हुआ और उन्नीस सौ पचपन में भारतीय खो खो संघ यानी K K F I Kho Kho federation of India की स्थापना महाराष्ट्र में हुई।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एनीमिया यानी रक्त की कमी का मुख्य घटक निम्न में से कौन सा है? Which of the following is the main factor of anaemia. तो क्या है, रक्त की कमी हो जाती है तो हीमोग्लोबिन की यहाँ पे कमी आपका राइट आंसर हो जाएगा, लैक ऑफ हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है एक जटिल प्रोटीन होता है जिसमें हीम हीमोग्लोबिन दो शब्दों से मिलकर बना है, हीम प्लस ग्लोबिन। हीम मतलब होता है आयरन यानी लोहा, और ग्लोबिन एक प्रोटीन होता है, तो आयरन और प्रोटीन से मिलकर बना होता है, जिसमें लौह की पर्याप्त मात्रा होती है। और रक्त संचार में सामान्य हीमोग्लोबिन की मात्रा प्रति सौ एम एल पर पंद्रह ग्राम होती है और रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा घटने की दशा को अरक्तता यानी कि एनीमिया कहते हैं। एनीमिया की दशा में प्रथम लक्षण प्रायः सांस फूलना होता है, प्रायः यह औरतों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, उबेर कप किस खेल से संबंधित है? Uber Cup is related to which sports. कई सारे वीडियोज में मैंने बताया हुआ है दोस्तों कि उबेर कप और थॉमस कप ये दोनों बैडमिंटन से संबंधित है, लेकिन क्वेश्चन ये पूछ देता है कि उबेर कप महिला से है कि पुरुष से है। तो मैंने आपको एक ट्रिक बताया था कि पुरुष बैडमिंटन खेलते खेलते थक गए और महिलाएं बैडमिंटन खेलते खेलते उब गई। तो जो थॉमस कप है वो उन्नीस सौ अड़तालीस में प्रथम विश्व चैंपियनशिप थॉमस कप की शुरुआत उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ, जो पुरुष चैंपियनशिप है। और जो उबेर कप है वो उन्नीस सौ सत्तावन में महिला चैंपियनशिप की शुरुआत उबेर कप की हुआ था। तो उबेर कप जो है महिला बैडमिंटन से संबंधित है, यहाँ बैडमिंटन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, वाटर पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are the are there in a water polo team. तो दोस्तों वाटर पोलो, कबड्डी, हैंडबॉल इन तीनों में टीम में प्रत्येक टीम में सात खिलाड़ी होते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्न में से अच्छा स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? Good health depends on which of the following. तो दोस्तों व्यायाम और आराम, exercise and rest, diet and nutrition, hygiene and habits, आहार और पोषण, स्वच्छता और आदतें, ये सभी चीज़ें एक अच्छा स्वस्थ रहने के लिए निर्भर करता है। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा, all of the above. Question number उनतीस है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार सोडियम की मात्रा प्रतिदिन एक व्यक्ति को वन पॉइंट सेवन ग्राम जरूरी होता है। तो नमक की मात्रा प्रतिदिन अधिक आ, कितना से अधिक नहीं लेना चाहिए? तो दोस्तों पाँच ग्राम से अधिक जो नमक है वो नहीं लेना चाहिए प्रतिदिन। पाँच ग्राम में वन पॉइंट सेवन ग्राम आपका सोडियम पाया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तीस है, बैरियाट्रिक सर्जरी जीवन शैली से जुड़ी किस आम बीमारी को ठीक करने के लिए जरूरी होता है? तो bariatric surgery is required to treat with common lifestyle disease. तो दोस्तों यह मोटापा यानी कि ओबेसिटी के लिए होता है। जब ओबेसिटी, इसे भार मोटापा कम करने के लिए सर्जरी की जाती है, बैरियाट्रिक सर्जरी। जो फैट सेल्स होता है उसको निकाला जाता है। नेक्स्ट है, कहा जाता है कि बर्गर वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने प्रतियोगिता की कल्पना की थी, जिसे बर्गर सिस्टम भी कहा जाता है। तो किस प्रतियोगिता की इन्होंने कल्पना की थी दोस्तों? इन्होंने लीग टूर्नामेंट, ठीक है, लीग टूर्नामेंट को बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। लीग टूर्नामेंट को बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है, ठीक है। तो लीग टूर्नामेंट को राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहा जाता है। श्री बर्गर प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने लीग टूर्नामेंट के बारे में कल्पना की थी तथा इसी कारण इसे हम बर्गर सिस्टम के नाम से जानते हैं। लीग टूर्नामेंट ये सर्बिया, इसको सर्बिया भाषा में बर्गर सिस्टम कहा जाता है। इसकी खोज जानी बर्गर ने, जो सर्बिया के शतरंज खिलाड़ी थे, के नाम पर हुआ। इसमें प्रत्येक टीम अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर मिलता है। और इसमें जो है दो प्रकार का होता है, लीग या round robin tournament, single league और डबल लीग। इसमें फिक्सर जानने की तीन विधियाँ होती हैं, साइकिल, टेबुलर और स्टेयर केस मेथड। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि अपने अपने खेलों में अच्छा प्रदर्शन दिखाने तथा उपलब्धि प्राप्त करने के लिए कौन से खिलाड़ी बीटा ब्लॉकर्स का प्रयोग करते हैं जिससे रक्तचाप में कमी आती है तथा एकाग्रता बढ़ती है? तो दोस्तों ये आपका होता है तीरंदाजी और निशानेबाजी। ये जो बीटा ब्लॉकर्स ऐसा होता है, इसमें जो हमारा कंपन होता है वो रुक जाता है, जिससे जो एकाग्रता वाले खेल होते हैं उसको करने में आसानी होती है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, ब्लैक कार्ड इनमें से किस खेल का विनियामक विकल्प है? Black card is regulatory option in which of the following sports. तो दोस्तों ब्लैक कार्ड जो है आपका तलवारबाजी यानी कि फेंसिंग एंड बैडमिंटन जो है में प्रयोग होता है। तो यहाँ पे तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टू और फाइव, यानी कि तलवारबाजी और बैडमिंटन। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि ओलंपिक झंडे का रंग कैसा होता है? What is the colour of the Olympic flag? दोस्तों ओलंपिक फ्लैग को उन्नीस सौ तेरह में बैरन पियरे कुबर्टिन ने बनाया और इसको सबसे पहले फहराया गया उन्नीस सौ बीस एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। इसका रंग जो है दूधिया कलर का, सफ़ेद कलर का होता है, व्हाइट कलर का यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, ओलंपिक का उद्देश्य तीन लैटिन शब्दों से निहित है, जिसमें अल्टियस का क्या अर्थ है? The motto of Olympic lies in their Latin words altius means. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा मोटो है ओलंपिक, सीटियस अल्टियस फोर्टियस ये है, बट अब वर्तमान में ये हो गया है सीटियस अल्टियस फोर्टियस और चौथा जुड़ गया है कम्युनिटर, जिसका अर्थ होता है फास्टर हायर स्ट्रांगर टुगेदर, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ। तो यहाँ पे अल्टियस का सब अर्थ क्या हो जाएगा? और ऊंचा, यानी कि हायर और ऊंचा, यानी अधिक ऊंचा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे अधिक ऊंचा, हायर आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि एक धावन पथ में एक लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? What is the width of the line in a runway? तो दोस्तों वन पॉइंट टू टू होती है। कितनी होती है? One point two two. एक आदर्श ट्रैक चार सौ मीटर का होता है जिसमें आठ गलियारे यानी लेन होती है। धावन पथ के प्रत्येक लाइन की चौड़ाई one point two two metre होती है। क्वेश्चन नंबर लाइन की चौड़ाई पूछा है दोस्तों, लेन की चौड़ाई। अगर लाइन की मोटाई पूछेगा तो पाँच सेंटीमीटर होता है, याद रखिएगा। जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्ड बेस्डो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका क्या नाम है? दोस्तों जर्मनी में शारीरिक शिक्षा का पितामह भी कहे जाते हैं जॉन बर्नार्ड बेस्डो। इन्होंने फिलेंथ्रोप्रियम नामक स्कूल की स्थापना किया था सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में देसु नामक स्थान पर। प्रकृतिवादी पाठशाला खोली जिसका नाम फिलेंथ्रोप्रियम रखा। आधुनिक यूरोप में ऐसी संस्था अपने ढंग की प्रथम संस्था है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि शर्करा को नियंत्रित करती है? Which gland in human body control sugar? तो वो कौन सी है? तो पैंक्रियाज यानी अग्नाशय है। जो इंसुलिन होता है वो हमारी शर्करा को नियंत्रित करती है, इंसुलिन और ग्लूकेगान। ग्लूकेगान जो होता है वो ग्लूकोज को, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है, और जो इंसुलिन होता है वो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है और जो कार्बोहाइड्रेट के पाचन में सहायता करता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, प्रथम एशियाई खेल किस वर्ष संपन्न हुए? In which year were the first Asian game held? तो दोस्तों आप सबको पता है प्रथम एशियाई गेम चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को संपन्न हुआ था और इसको शुरू करने वाले एशियाई गेम के पिता प्रोफेसर जी डी सोंधी को माना जाता है। जिस प्रकार आधुनिक ओलंपिक खेलों का पितामह बैरन पियरे डी कुबर्टिन को माना जाता है, उसी प्रकार एशियाई खेल के पितामह प्रोफेसर जी डी सोंधी को माना जाता है।
और यह उन्नीस सौ इक्यावन में चार मार्च को शुरू हुआ दिल्ली के नेशनल स्टेडियम में, इसलिए भारत को इन खेलों का जन्मदाता कहा जाता है। एशियाई खेलों का नामकरण पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया, यह भी याद रखिएगा। उन्होंने इस अवसर पर खिलाड़ियों को संदेश दिया कि खेल को खेल भावना से खेलें। और दोस्तों जो दो हज़ार बाईस का एशियाई खेल है वो दो हज़ार तेईस में संपन्न हुआ था, उन्नीसवां एशियाई खेल हुआंगझोउ चीन में, याद रखिएगा। एंड हुआंगझोउ चीन में भारत ने एक सौ सात पदक जीता था, अट्ठाईस गोल्ड, अड़तीस रजत, इकतालीस कांस्य पदक, एक सौ सात पदक। ये आपकी B P S C T R E three में पूछा हुआ क्वेश्चन था। एंड प्रथम स्थान आया था चीन, दूसरा जापान, तीसरा कोरिया और पांचवा तीसरा कोरिया, चौथा पर भारत। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चालीस है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य शारीरिक, मानसिक, गामक, मानसिक विकास और मानवीय संबंधों का विकास करना है। यह कथन किसका है? दोस्तों ये शब्द आते ही शारीरिक, मानसिक, सामाजिक जो है ये सभी चीजें चार्ल्स ए बूचर की परिभाषा है। चार्ल्स ए बूचर ने फंडामेंटल ऑफ फिजिकल एजुकेशन, शारीरिक शिक्षा की न्यू पुस्तक में शारीरिक शिक्षा की यह परिभाषा दी है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, आधुनिक हॉकी खेल का जन्मदाता कौन है? Which country the originator of modern hockey? तो वो है आपका इंग्लैंड। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, वायु में टॉक्सिक सब्सटेंसेस को फैलने के लिए विभिन्न उपाय अपनाए जाते हैं, जैसे कि इनक्लोजर प्रदान करना, रोशनदान लगाना, हवा को शुद्ध करना आदि किस रूप में जाना जाता है? दोस्तों ये जाना जाता है आपका संरोधन यानी कि कंटेनमेंट के रूप में जाना जाता है। तो ये था आज के सेशन में बयालीस क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों जो भी डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, जो भी गलतियां होंगी हम सब मिलकर उसको सुलझाएंगे। जो भी क्वेश्चन में कोई कन्फ्यूजन होगा, क्योंकि मिलकर कोई चीज़ करने से वो समस्या का समाधान हो जाता है। जैसे कि मैं फ्री में आपको क्लासेस प्रोवाइड कर रही हूँ, तो किसी न किसी पॉइंट में तो हर इंसान से गलती होती ही है, बट मैं डेली बेसिस पे स्कूल भी जाती हूँ और उसमें से आपके लिए एक वीडियो बनाने का जो टाइम निकाल रही हूँ तो आप समझ सकते हैं, तो उसमें थोड़ा बहुत गलतियाँ हो सकती हैं, बट जो भी गलतियाँ होंगी हम सब मिल के उसको ज़रूर सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।